नमस्ते फ्रेंट्स सबसे पहले मैं आप सबको कहना चाहता हूं कि पहरा जो वीडियो आया था वो शायद नेटवर्क के इश्यू के लिए क्लिरली नहीं आया तो मैं अपने मोबाइल से कर रहा हूं सबसे पहले आप सबको मैं दो चीज मैं बात करना चाहता हूं करोना के लिए आप सब जानते हैं कि कल से अगर तला में लॉकडाउन होगा और ये निश्शित भी है अगर आपको बाहर नहीं जाना है तो प्लीज डूंट गो आउट आप जानते हैं कि राजमाता को भी करोना हुआ है कल रिपोर्ट भी आया है कि उनको करोना निमोनिया हुआ है वो स्टेबल है घर में है हम सब देख भाल कर रहे हैं राजमाता का और आप लोगोंने बहुत शुप कामना दिया है आपने बहुत लोगोंने विश्श भेजा है गेट वेल सून बहुत लोगोंने प्रेयर्स भेजा है I want to thank all of you all Rajmata is 76 years old अगले मेने वो 77 हो जाएगी तो इस समय हम chances नहीं ले सकते हैं इसके लिए उनका health को हम अच्छे तरीके से monitor कर रहे हैं डॉक्टर ने भी prescription दिया है उनको COVID pneumonia हुआ है लेकिन वो अभी oxygen support में नहीं है वो घर में हैं उनका देखभाल सब कर रहे हैं हम लोग देखभाल कर रहे हैं ठीक से दूसरा बात है कि कल से क्योंकि lockdown होगा मैं सब को भी यही बोलना चाहता हूँ senior citizens हो, young people हो, youth हो, students हो अभी आपको discipline maintain करके रखना है and please ensure that हम लोग बिना काम के बिना कोई वज़े के बाहर मत निकले क्योंकि यह COVID pneumonia और यह जब करोना वाइरस जब आता है अलग-अलग strain से आता है, अलग-अलग mutant से आता है तो बहुत problem होता है और अगर एक बार हमारे hospitals में जगा नहीं रहेगा oxygen का कमी हो जाएगा तो बहुत खराब हो सकता है इसी के लिए मैं नहीं चाहता हूँ कि हमारे stage tripper में कोई भी loss of life हो इसके लिए आप अपना discipline प्लीज maintain कीजे और mask हमेशा पहन कर रखे अगर meeting नहीं करना है तो meeting को भी थोड़ा सा avoid कीजे necessary नहीं है कि meeting हमेशा चलते रहे हम अपने तरफ से मैं अपने तरफ से मैं जानता हूँ कि मेरे खिलाफ बहुत लोग बोल रहे है लेकिन मैं यहां में भी message में देख रहा हूँ लेकिन जो लोग मुझे attack कर रहे हैं मुझे personally attack कर रहे हैं तबी भी मैं उनको इतना importance नहीं देता हूँ आज भी मेरा बात हुआ है चंदिगर्ण में हमारे बहुत दारलॉंग और रियंग स्टूडन्स है जिनको वापस आना है उनको problem हो रहा है तो मैंने उनसे बात किया है और उनका air ticket लेकर हम मैं अपने तरफ से अपने खुद के pocket से रुपया देकर उनको वापस दृप्रा ला रहा हूँ वो भी थोड़ा contribute करेंगे मैं भी थोड़ा contribute करूँगा लेकिन उनको जल से जल वापस दृप्रा ला रहा हूँ इसी तरीके से हमारे बहुत लोग जो दूसरे जगे में अटके हुए है अगर उनको जल से जल आना है तो मैं अपने तरफ से ये देखिए ये government के तरफ से नहीं है this is not from the government ये मेरे खुद के तरफ से हम help कर रहे हैं जो लोग भी भार में फसे वहें उनको वापस लाना और मैं अपने तीप्रा मुथा के members को बोलना चाहता हूँ कि जो जिन जिन का भी घर में problem है, खाने का problem है थोड़ा सा financial situation खराब है, आप जाकर उनको help कीजिए मैं अपने तरफ से help कर रहा हूँ मैंने अपना पूरा एक साल का salary भी दाल दिया है और उसको छोड़के भी मैं अलग से अपने तरफ से help कर रहा हूँ अभी time है politics करने का time नहीं है अभी time है हम सब को एक होकर एक द्वाफा को एक होकर society को एक होकर ये करोना का pandemic जो महामारी है उसको रोकने के लिए हम सब को एक होना पड़ेगा ये करोना किसी का जात नहीं देखता है किसी का धरम नहीं देखता है ये करोना हमारा कमजोरी देखता है और इस कमजोरी को हमको fight करने के लिए एक होकर fight करना पड़ेगा regarding vaccination state government से आज ही मेरा बात हुआ है state government बोल रहे है कि वो ramp up कर रही है लेकिन हम जब तक vaccines अगर तला नहीं पहुचेगे जब तक vaccines हमारे पास नहीं आएगे तब तक हमको अपना बारे फिर भी सोचना है इसके लिए मैं ये कह रहा हूँ कि इसमें मैं politics नहीं करना चाहता हूँ मैं चाहता हूँ कि जब तक हमको vaccine नहीं मिले हमको सतर खोड़कर अपने social distancing रखकर घर के अंदर ही रहना चाहिए और mask हमेशा पहनना चाहिए दो या तीन चीज और था मैं पहले बात करना चाहता हूँ कि कुछ खबर मिले क्योंकि मैं अपने मा के संग उनको देख भाल कर रहा हूँ तो मुझे खबर मिला है कि गंडाचरा में कुछ violence हुआ पुली स्टेशन में कुछ हाता पाई हुआ मैंने अपने unit से बात किया है गंडाचरा से मैंने राजिश्ट रुप्रा से भी बात किया है मैंने वहां के जो दूसरी leader से उनसे भी बात किया है और मैंने काया कि आज ही press conference करो और कोई भी बहुत लोग मैं जानता हूँ जो तिप्रा मौथा में नहीं थे जो last month में दूसरे party से तिप्रा मौथा आये हैं और तिप्रा मौथा का नाम लेकर वो violence create करना चाते हैं मेरे personal जो मेरा image है उसको भी खराब करने का कोशिश कर रहा है इसके पीछे बहुत political parties है मैं जानता हूँ क्योंकि उनको लगता है कि अगर बुबागरा को खतम किया तभी तिप्रासा का थंचा को खतम होगा तो अगर बुबागरा को ये target कर लो बुबागरा की नाम खतम कर दो तो तिप्रासा का जो एकता आज जो बना है वो खतम होगा और ये लोग ये लोग खुद नहीं करेंगे एक दूसरा तिप्रासा को ये लेकर ही बुबागरा का नाम को खराब करने का कोशिश करेगा मैं जानता हूँ ये पुराना पॉलिटिक्स रहा है तिप्रा में कि आप लोहे को लोहे से ही काटते हो तो एक दूसरा को ये लेकर ही बुबागरा का नाम खराब करो तो बाद में थांचार जो तूटेगा वो बुबागरा का नहीं तूटेगा वो तीप्रा सा दोफा का तूटेगा तो ये उनका प्लाइनिंग है लेकिन मैं अभी अपने लीडर्स को बोल रहा हूं कि जो भी जिसने भी ये गंड़ा तुईसा में वाइलिंस किया उनको तीप्रा मौथा में एक पुजिशन नहीं मिलना चाहिए पद नहीं मिलना चाहिए इनफैक्ट उनको सस्पेंट किया जाना चाहिए तीप्रा मौथा का नाम लेकर कोई मेरे कंधे में रख कर अगर कोई वाइलिंस करेगा तो मैं उसको टॉलरेट नहीं करता हूं मुझे नाम चाहिए मैंने अपना भी इंक्वारी किया है और अगले एक हफ़ते के अंदर उन की खिलाफ आक्शन दोंगा सीपियम के लोग बीजेपी के लोग आईपी एफटी के लोग आज मुझे अटाक कर रहें और कहरें कि मैं मुझे अटाक करके क्या मिल रहा है उनको मैं तो मैंने पूरे election में मैंने देखा कि एक news में आया कि IPFT ने कहा है कि जब महाज का नाम गिरेगा तब ही IPFT उठेगा मैंने आज तक IPFT को attack नहीं किया अगर IPFT को सोचना है तो IPFT क्यों हारा election IPFT ने अपना election इसके लिए हारा क्योंकि जिस मुद्दे में वो पावर में आये तीप्रा लैन उसी को उन्होंने छोड़ दिया पावर में रहने के लिए आज हम पावर में काउंसिल में है तभी भी मैं ग्रेटर तीप्रा लैन के बारे बोर्ड रहा हूँ आज पावर से आने के बाद कितने बार उनकी लीडर ने टीप्रा लैन के बारे बात किया है वो भुबागरा के लिए नहीं हारे वो तब हारे जब वो चुप हो गए वो तब चुप हो गए जब C.A. हुआ वो तब चुप हो गए जब N.R.C. हुआ वो तब चुप हो गए जब हमारे खिलाफ एक पूरा प्लानिंग किया गया था हम लोग को खतम करने के लिए और वो चुप रहे क्योंकि उनको पावर में रहना था वो चुप इसके लिए रहे क्योंकि उन्होंने तीन साल में सिर्फ अपने BGP के ही लोगों को अटैक किया ना कि किसी और को तो ये उनका एक पूरा प्लानिंग है और इसी के लिए वो लोग आज पावर से बाहर है उनको लगता है कि उनका दुश्मन बुबागरा है उनका दुश्मन बुबागरा नहीं उनका दुश्मन है वो जो पैसे के लिए अपने लोगों को पीछे रखकर अपना खुद का संसार बढ़ा रहे हैं करप्शन है आपका प्रॉब्लम आपका प्रॉब्लम है कि आपने जिस बात से आप पावर में आए उसी को आपने छोड़ दिया हाँ development बहुत बड़ा issue है development ही बहुत बड़ा issue है लेकिन हमको आदमी ने पावर में सिर्फ development के लिए नहीं लाया हमको greater tipra land या आप के लिए tipra land के लिए भी लाया था जो हताय कोतोर में है जो हमने बारा दिन आप लोग ने बारा दिन दस दिन गाड़ी में आपने रास्ता रोका उस समय आपने development के बारे बात किया था आपने education के बारे बात किया था नहीं आपने तipra land के बारे बात किया था आज वही बात आप नहीं कर रहे हैं इसी के लिए अगर आप नहीं कर रहे हैं तो आप दूसरा option लेके आए मैंने पूरे election में किसी के खिलाफ कुछ नहीं का मैंने पूरे election में positive campaign किया लेकिन आज सब लोग मिलकर मेरा नाम खराब करना चाहते है क्योंकि उनको लगता कि अगर बुबागरा का नाम खतम हुआ तो हम लोग उठेंगे, नहीं अगर मैं गिरूँगा, तो फाइदा किसी और का है आपको तो सामने पुतला बना के रखा गया है सोचो, आज भी मैं आप सब को अपील करता हूँ जैसे INPT ने अपना स्वार्थ नहीं देखा बिजेर अंखौल इतना सीने लीडर अपना स्वार्थ नहीं देखा उन्होंने दौफा के बारे सोचा, उन्होंने अपने पार्टी को कहा कि अब तिप्रम मौथा के संग हमको एक हो जाना चाहिए I welcome that step, that is called थांचा, उसको देखिए आज हमारे ब्रू लोगों को अभी भी ठीक से रहने का ज़गा नहीं मिला है उसमें हमको थांचा हो कि एक संग काम करना है लेकिन नहीं, आपको पॉलिटिक्स करना है आज NRC का केस अभी भी सुप्रीम कोट में है NRC का केस अभी भी सुप्रीम कोट में है, मैंने केस फाइल किया है उसमें हमको थांचा होना है इसी के लिए मैंने आज तक पताल कर्णिया के खिलाफ कुछ नहीं बोला क्योंकि उसने भी सुप्रीम कौट में नर्सी के खिलाफ ये केस फाइल किया आज CAA में मेरा केस है सुप्रीम कौट में उसमें आपको solidarity देना चाहिए उसमें आपको आकर सामने हमको support करना चाहिए लेकिन तभी भी आप चुप हैं क्यों क्योंकि आपको आपने जो भाषन दिया है election में और उसके बाद जो काम कर रहे हैं वो अलग है this is not acceptable final point charity begins at home काम हमेशा घर से शुरू होता है मैं दूसरे पार्टी को कुछ ज़्यादा नहीं बोलूँगा मेरे तीप्रा मौथा में भी मैं दो-तीन लीडर को clearly उनको मैं देख रहा हूँ उनका काम कैसा चल रहा है और through facebook live मैं आप सब को जो business में है जो दुकानदारी करते हैं मैं आप सब को बोल रहा हूँ एक रुपया एक रुपया भी आप चंदा में कोई भी लीडर को मत दो तीप्रा मौथा के नाम में क्योंकि ये लोग तीप्रा मौथा के लीडर्स नहीं हैं दूसरे पार्टी में थे लास्ट मोंड में आये हैं और तीप्रा मौथा का नाम लेकर अपना पैसा कमाने का चक्कर में आने वाले एक हफते के अंदर मैं तीप्रा मौथा का सेंट्रल कमिटी यूथ कमिटी बुरुई बदौल और हम लोग का स्टूडन्स का को हम स्टार्ट करेंगे और उस टाइम जो अपॉइन्मेंट्स होगा वही उफिशल रियल असली तीप्रा मौथा का लीडर्स होगा जो लोग गाउं गाउं जाकर किसी को दढ़ा रहे हैं जो आज से तीन मेहने पहले तक दूसरे पाटी में थे अभी क्योंकि तीप्रा मौथा पाउर मा है तो उसमें घुज कर आप अपना दादागिरी कर रहे हैं आप लोगों को पोस्ट नहीं मिनने वाला है तो आपका धंदा भी मैं बंद करूँगा क्योंकि मैं करॉप्शन को देखता नहीं हो, मैं करॉप्शन को टॉलरीट नहीं करता हूँ और कोई भी एक रुपया भी मत दो कोई भी लीडर जो आकर तीप्रा मौथा के नाम में चंदा करेक करना चाहता है यह मेरा clear point है देखो तीप्रा मौथा is a movement हमारा movement है for greater तीप्रा लैन जिस दिन greater तीप्रा लैन मिल गया उस दिन मेरा एक काम खतम होता है यहां में बहुत लोग बोल रहे है कि महराज आप next chief minister बनिये मुझे next chief minister नहीं बनना है मुझे next MP भी नहीं बनना है मुझे next कुछ नहीं चाहिए मुझे next तीप्रा लैन चाहिए और वो greater तीप्रा लैन में सब लोग खुश रहेंगे बिंगॉलीज भी खुश रहेंगे मनिपूरीज भी खुश रहेंगे हमारे तीप्रासास खुश रहेंगे हिंदूस खुश रहेंगे क्रिश्चन्स खुश रहेंगे बुदिस्स खुश रहेंगे सब खुश रहेंगे मुसलिम्स खुश रहेंगे क्योंकि हम धरम जाती में भेदभाव नहीं करते और हमारा एक मुवमेंट है और ये मुवमेंट आगे रहेगा अगर मुझे ही अगर मुझे एक पत देकर मैं आज अगर अपने ही आइडियोलजी में कॉंप्रमाइस कर दो जैसे जो दूसरे पार्टी जो पावर में आने के बाद मंतरी बनने के बाद अपने आइडियोलजी में उन्होंने कॉंप्रमाइस किया है अगर मैंने कॉंप्रमाइस कर दिया क्योंकि मुझे CM बनना है, मुझे MP बनना है, मुझे मंतरी बनना है, अरे भाई, यह से क्या मिलेगा, यह post permanent नहीं होता, मुझे आपके दिल में permanently बसना है, और उसके लिए मेरा personal post का कुछ मतलब नहीं रहता है, इसके लिए मैंने, काउंसिल में आने के बाद भी, अपना CM का post मैंने नहीं दिया, एक अच्छे honest इंसान पुर्णुक चंद्र जमत्या को दिया, क्योंकि he is a honest man, इसी के लिए मैंने कहा है कि अपने party में one man one post होगा, one man one post, मतलब जो सरकार में है, वो party में नहीं होगा, जो party में है, वो सरकार में अगर यही चीज दूसरा party भी करता, तो आज शायद president और general secretary को छोड़के और दो मंतरी रहता cabinet में, लेकिन नहीं, उन्होंने नहीं किया, मैं वो गलती नहीं करने वाला हूँ, मैं वो गलती नहीं करूँगा, क्योंकि हमारे party में जो government में है, वो party में नहीं होगा, और जो party म भी है, they are most welcome, they are invited to give their opinions, वो लोग अपने opinions देंगे, EM's अपने opinions देंगे, लेकिन party का structure, government के structure से, administration के structure से, एकदम अलग होगा, इसके लिए, मैं आप सब को बोल रहा हूँ, कि, we are going to make atipra-motha organization in the next one week, उसके बाद आप देखे, हम आने वाले दिन में क्या काम करते हैं, आज हमारे पास council में administrative पाई है, लेकिन council में आज भी हमारे पास पैसा नहीं है, आज भी 85% जो पैसा आता है, वो तंखा में चला जाता है, और जो 5,000 लोगों को हम तंखा देते हैं, या 6,000 लोगों को हम जो salary देते हैं, वो salary देने के बाद, जो 9,00, आदमी और है, जो 9,00, व्यक्ति और हैं तृप्रा में, जो हमारे ADC में है, 9,50,000 और, उनको देने के लिए कुछ नहीं रहता है, मैं इसको बदलना चाहता हूँ, पैसा आपके पास आना चाहिए, politics कम होना चाहिए, और ये जो village council पंचायत election है, उसमें election, symbol के इनलाम में नहीं लड़ना चाहिए, जो गाउं decide करेगा, जो पंचायत decide करेगा, जो village decide करेगा, वो हमारे party को मानना पड़ेगा, क्योंकि गाउं हम से जादा जानता है, क्योंकि गाउं के लोग हम से जादा जानते हैं, और ये जो लोग आकर बोलते हैं कि मैं politics ला रहा हूँ इसमें, सबसे पहले, अगर village council election में हमने अपना political symbol हटा दिया, और हमने गाउं को decide करने के लिए एक मौका दिया, कि जो गाउं decide करेगा, वो ही हमारे लिए ठीक है, तो असल में उन्नती होगा, असल में democracy होगा, ये मेरा last point से, if there is any question, आप पूछ सकते मुझ से अपने हैं, any questions, थैंक यू सुश्मिता देबनाथ, थैंक यू, समर्जीत चक्मा, ILP is a demand that we have asked for, and that is our solution, हमने ILP demand किया है, अगर government of India के पास ज़्यादा अच्छा idea है, तो हम सिर बोले है, लेकिन ये हमारा core demand है, बर्खा जोई, right job, what help do you want? समिरान, मैं भी विश्वास करता हूँ, बहुत लोग मेरा नाम खराब करने के लिए planning कर रहे हैं, लेकिन ज़्यादा दिन वो कुछ नहीं कर सकेंगे, क्योंकि मैं जानता हूँ कि जो planning कर रहे हैं, उसके पीछे भी कोई और है, राजमाता is not well, she is stable, she has got covid pneumonia, she has got fever, और हम उनका देख बाल कर रहे हैं, गेंजी ताकिया, first EDC council session will be, I think sometime this month, अगर करोना हो गया है, then I don't know, but I will look into it. पंकजडास, सच बात मैं बोलू, मुझे statutes के उपर कोई दिलज़श्पी नहीं है, महाराजा बीर बिकरम के नाम में statutes नहीं करके, अगर हम लोग महाजा बीर बिकरम के नाम में scholarship खोल दे, तो जादा अच्छा होगा, जो पैसा हम लोग मूर्थी में खर्चा करते हैं, उससे जादा अच्छा है कि हमारे students के education के लिए खर्चा कर दे, वो मुझे जादा अच्छा लगता है, जादा ठीक रहेगा. थैंक यू, मोहमद दिलावर हुसेन, कोई questions है, आप मुझसे पूछ सकते हैं, अविक पॉल, नो, I have not thought about any such thing as of now. खुमुलूंग में जो हो रहा है, मैंने मुझे पूरा मालूम पड़ गया है, सुरेश दे बर्मा, एक हफ़ते के अंदर आप देखिए, मैं पूरा बदलता हूँ. बहुर, what help do you want from Hyderabad? सुरेश दे बर्मा, खुमुलूंग में जो हो रहा है, मैंने कह दिया है, कि हम कोई भी association को accept नहीं करते हैं, कोई contractors association हो, कुछ association हो, वो तीप्रा मौथा का representative नहीं है. जो मैं बोल रहा हूँ, वो आप सुनिये, गाओं में आकर दस लोग दस बात बोलेंगे, लेकिन इसी के लिए मैं facebook live में आता हूँ, क्योंकि जो मैं बोलता हूँ, वो ही truth होता है, वो ही reality होता है, क्योंकि party का chairman मैं हूँ, और मैं बोल रहा हूँ, कि मेरे party के नाम से किसी को अब एक रुपया चंदा करने के लिए भी आप चांस नहीं दीजे, खापंग बोरोग, we are going to start the youth tipra, we are also going to start the student swing, burui bodol, in one week's time, then we can improve the tipra motha and the grassroot, but सबसे important बात है, आप लोग tipra motha को अगर ज्यादा political बनाओगे, तो हम लोग का लोगो का कभी उन्नती नहीं होगा, जब तक ये tipra motha एक movement रहेगा और एक political party कम movement ज़्यादा रहेगा, for greater tipra land, तब तक हम लोग successful रहेंगे, जिस दिन हम दूसरे party के से बन जाएंगे, उस दिन हम भी खतम हो जाएंगे, ये मैं point आप सबको clearly openly बोल रहा हूँ, जर्ज देबर्मा, वेर आएंगे, वेर यू फ्रम, हरी केश देबर्मा, मैं village council election में candidate अपने तरफ से नहीं दूँगा, जो गाउं मानेगा, उसी को हम देँगे, जॉन मॉल्सोय inner line permit is not implemented in तृपुरा, it cannot be implemented in ADC unless it is not implemented in तृपुरा, we do not have a single MLA in the assembly, this has to be raised in the assembly of तृपुरा, not in the ADC council, साजल देबर्मा, ADC में PWD को साल का 4 करोड 50 लाग दिया जाता है, और state के पास over 200 से 300 करोड रुपय होता है, तो हमको जो काम दिया जाता है, सिर्फ 1% काम दिया जाता है, और उसमें भी ये साल अभी तक रुपया नहीं आया है, मैंने देखा यहां में 2-3 questions हैं, जो सब लोग पूछ रहें, कौन को क्या पोस्ट मिलेगा, कौन को क्या पद मिलेगा, कौन कहां जीतेंगे, मैं आपको एक पाद पूछना जाता हूँ, मैंने खुद MP का पोस्ट नहीं लिया, मैंने खुद Congress का पोस्ट छोड़ा NRC के लिए, NRC के लिए मैंने sacrifice किया Congress का प्रेज़न का पोस्ट, और CA के उपर, आज Council जीतने के बाद मैंने खुद अपना एक पोस्ट नहीं लिया, क्योंकि मैं जानता हूँ कि पोस्ट आने से पार्टी का काम नहीं होगा, और मेरा जो डिमांड है Greater Tipper Land वो हलका पड़ जाएगा, क्योंकि मैं Government में भी हूँ और मैं पार्टी भी चला रहा हूँ, इसके लिए One Man One पोस्ट किया, मैंने खुद अपने बारे एक पोस्ट नहीं मांगा, और आप लोग यहां में दो-तीन लोग हैं, जो पूछ रहे हैं कि मुझे यह पोस्ट मिलेगा, मुझे सब-जोनल पोस्ट मिलेगा, मुझे जोनल पोस्ट मिलेगा, मुझे गाउं में, आप लोगों को आदमी ने वोट दिया है, पोस्ट के लिए नहीं दिया, आप लोगों को हमारे तीप्रा साने वोट दिया ग्रेटर तीप्रा लैंड को फुल्फिल करने के लिए उसको मत भूलो अगर आपको लगता है कि आपको पोस्ट मिलने से आपका जिंदेगी बन गया नहीं बना है इसी के लिए जो दुसरा पार्टी आज है वो खतम हो चुका है उनको लगा MLA बनके मंतरी बनके सब हो जाएगा कुछ नहीं होता है आपका रियल सैक्रफाइज है आपके देश के लिए आपके लोगों के लिए इसके लिए मैं बोल रहा हूँ अपना पोस्ट के पीछे मत भागो Greater Tipra Land का movement के पीछे रहो Jit Sena Why don't you ask the same question Is all the other parties only for general area not for ADC Can you ignore 70% of Tripra ADC है Jit Sena 70% Tripra ADC के अंदर है हम 70% तृप्रा के लिए लड़ते हैं जो जमीन है चुमोई हाटा का ये पुलीस एक्ट हैस बिन विए पास दे बिल उसके बाद स्टेट कर्मेंट को पैसा देना पड़ेगा क्योंकि हमको पुलीस चाहिए तुगाडा ओन एडिसी चैंड़ा पीके अभी तो मेक एडिसी इंट टूरिजम प्रेस अभी दे मोस्ट इंपोर्टन पॉइंट है ग्रेटर तीप्रा लाइंट अगाव तो फाइट करोना मैं पार्टी के लिए बात करता हूं मैं गर्मेंट के लिए बात नहीं करता हूं पद्मा चाक्मा आइनो यह हुआ है वाइलेंस नहीं होना चाहिए ठाइंक यू नाइशर कोई स्पेसिफिक क्वेस्टन हो तो आप प्लीज पूछे मुझसे आने वाले एक हफ़ते के अंदर मैं पूरा तिप्रा मौथा का सेंट्र कमिटी यूथ फ्रंट स्टूजन फ्रंट बुरुई बदल को रियोगनाईज कर रहा हूं निरंजन दास करोना में सब लोग मर रहे हैं नौकरी नहीं है और आप विदान सभा के बारे सोच रहे हैं विदान सभा के बारे हमारा एक पुलिटिकल मूव्मेंट है अगर हमें तीप्रा लाइन विदान सभा के पहले मिल जाता है ग्रेटर तीप्रा लाइन तो हम नहीं लड़ेंगे हमारा मतलब भी नहीं हमको अलग मिल गया जो हम चाहते थे और अगर नहीं मिला तो ज़रूर लड़ेंगे कुपलाई बरॉक एडिजी डिरेक्ट फण अगें दिल्ली से बात करना पड़ेगा और इसी के तो हम ग्रेटर तीप्रे लान मांग रहे हैं कि कब तक हम डिरेक्ट फण मौर पावर मौर पावर बोलेंगे इसके लिए हम बोलेंगे हम लोगो डिरेक्ट पावर दीजिए दौंदी जमत्या अगर हम एक दूसरे से लड़ते रहे तो ग्रेटर तीप्रे लान कभी नहीं मिलेगा अगर हम लोग के बीच में थांचा रहा और हमने एक दूसरे को कम अटैक किया और हमने इशू को ज़्यादा सामने रखा तभी कुछ मिलेगा इसी के लिए मैं बोल र करेंगे जो इल्लीगल है इस देश में उसको नहीं रहना चाहिए और ग्रेटर तीप्रेलान हमारा कौर इशू है उसको हम पकड़ के रखेंगे अगर विदान सभा में सीपे में वोट नहीं दिया तो नहीं देने दो हम आज भी जीरो हैं परसों भी जीरो थे कल भी जीरो रहेंगे लेकिन हम अपने आइडियोलजी से कॉम्प्रमाइज नहीं करेंगे वोट के लिए नयश और आइण इए य। विमन सी इज भी जाएच जा सिंदान राइण धर आईटर नग्टर थेपूरा अनोग्ट बल्संद दियरो अटर नहीं द्रयों से प्सक्राइण प्रम एम्टर्ट दियरों से च्ट्रें ट्रिपूरा अग्टर्ट दियर नहीं हो तर्यों one Ramwui, Malsam, yes all people including from the Malsam, Kaipeng, Mok, everyone are included Manas de Barma, we will have close to 60 Central Committee members Gagan Mohan, Aslong till now no money has come for job creation in TT ADC from the state government सुरज दे बर्मा ठीक बोला अपने पंचाय चैर्मिन इस नाट इंपॉर्टंट ग्रीटर तीप्रा लाइन इस इंपॉर्टंट महराजा का पोस्ट इस नीपॉर्टंट CM बनना important नहीं है MP बनना important नहीं है ideology is more important जिशनुकर तुप्रा में full lockdown शायद नहीं होगा लेकिन अगरतला में कल से कर्फिय होगा और मैं सब को अनुरूत करता हूँ कि please follow the government guidelines किरन शर्मा मैं जब अपने लोगों के बारे बात करता हूँ तो किसी के खिलाफ बात नहीं करता हूँ मेरे राज्य के idea में सब हैं Bengalis हैं, Hindu हैं, Christians हैं, Muslimान हैं Manipuris हैं, जो हिंदुस्तान से आये हैं हिंदुस्तानी workers हैं, चाबागान के workers हैं सब हैं, हम किसी के उपर अत्याचार नहीं करते हैं secular है और किसी धरम, किसी जाती के खिलाफ नहीं है तो, any last questions, क्योंकि इसके बाद मैं कचांक तृपरा कौन से गाउं में हैं, से हैं आप आपो मौनी, we are going to have a student swing करन चाक्मा, we are getting roughly 350 crores is going for the salary and that takes away 85% of the funds till now, this government has not got 1 rupee also for development activities we are hoping that आने वाले दिन में उलो भेजेंगे एक काई पेंग, पहले तीप्रा लंट तो अप अचीव करो पहले ground floor तो बनाओ, उसके बाद second floor बनाओ आप बोल रहें कि greater थीप्रान के बाद क्या करेंगे पहले जमीन तो लो अपना वापस अपना अधिकार तो पहले लो आपका गाउंकात नाम तो पताईये हरें विष्णू तीप्रासा और तीप्रासा हाविंग वाइलेंस बिकॉस हम आज तक अभी भी पॉलिटिक जादा करते हैं और दौफा के बारे बात नहीं करते हैं इसी के लिए मैंने का है कि गाउं में नहीं देना चाहिए और शिहानु मॉग नोबडी विल बीगिवन पॉजिशिशन डिसका रिकॉर्ड खराब है पहले से कमल मॉग फाइदी फाइकाहम आईए थैंक यू मेरी इव अपर श्रीशन अभी तक पूरा पहुंचा नहीं है हम लोग देखते हैं कि कितना जल्दी हो सकता है गुद स्रेजेशन आपर मानी जमतिया आई लुक इंट इट थैंक यू आईशा थैंक यू राजमाता I will convey all your wishes to राजमाता राजमाता को मैं सबका आपका शुप कामना कर देता हूं थैंक यू थैंक यू